केसर्या होई काशी तीन सागर और बारा नदियों के जलसी हुआ बाबा का विशिक सावन के तीसरी सुमवार पर बाबा विश्वनात के दर्बार में सुबह दस बजे तक तीन लाग से जादा भक्तों ने मत्था ठीका विश्वनात मंदेर परिछेत रिकावर्यों के कारण के सर्या रंग में रंगा नज़र आ रहा है सारंगनात कर्मिदेश्वर महादेव और विश्वनात मंदेर समेट अन्य देवालियों में शद्धालों की भेड जुटी है बाबा विश्वनात के दर्बार में सुबह दस बजे तक तीन लाग से जादा भक्तों ने मत्था देखा है विश्वनात मंदेर प्रिशासन का नुमान है कि सावन की तीसरी सोंबार पर शिव भक्तों का आकड़ा छे लाग को पार कर जाएगा रविवार को भी बाबा विश्वनात के दर्बार में भक्तों का रेला उम्डा था शधालों की भीर का आलम क्या था कि शायन आरती तक लगवक तीन लाग शिव भक्तों ने बाबा का जलाविशेक किया सावन के तीसरी सोंबार पर रात से ही बाबा का जलाविशेख करने के लिए शिभवक्तों की कतार लगने शिरू हो गए थी सोंबार अलसुबा मंगला आरती के बाद बाबा विश्वनात के मंदिर के गर्ब ग्रह के पट छाकी दर्शन के लिए खुले तो कतार में खड़े शद्धालों हर हर महादेव के जैकारी लगाने लगे दर्शन पूजन का सिलसला अनवरत जारी है अर्दनारिश्वर स्वरूप में देंगे भगवान भक्तों को दर्शन विश्विके नात बाबा विश्विनात सावन की तीसरी सोंबार को अपने अध्भुत स्वरूप में भक्तों को दर्शन देंगे भक्त भगवान शिप के अर्धनारिश्वर स्वरूप के दर्शन करेंगे खास बात या है कि भगवान शिप का या स्वरूप भक्तों के लिए होता है मनुस्म्रती के अनुसार महादेव ने स्वयम को दो भागों में जिभख्त करके अर्दनारीश्वर स्वरूप के दर्शन कराई थी तीन सागर और बारा नदियों के जल से हुआ बाबा का विशेग बाबा विश्वनात के दर्पर शधालवू का रेला सावन की तीसरी सोंवार पर बाबा विश्वनात का जलाविशेग बेहत खास रहा लंबे अंतराल के बाद देश की बारा पवित्रे नदियों और तीन सागर के जल से अविशेग किया गया सावन की तीसरी सोंबार पर परंपरागत रूप से विश्वनात गली वैफसाई संग बत्वारा बाबा विश्वनात का जलाबिशेक किया है विश्वनात गली वैफसाई संग के नेतरत में होने वाले जलाबिशेक में इस बार विशेश तोर पर देश के विभिन भागों से बारा नदियों वा तीन सागरों जिनमें गंगा के अलावा यमुना, सरस्वती, त्रिवेनी संगम, कावेरी, तापती, ब्रह्मापुत्र, अ हिंद, क्रिश्ण, नर्वदा के साथ ही तीन महा सागरों, महानन, गंगा सागर, अरब सागर के साथ ही हिंद महा सागर का जल मंगाया गया था शास्त्रात्र महा विद्याले की ग्यारा वैदिकों द्वारा पूजन कराया गया जलाब शेक के लिए विश्विनाद गेली की व्यपारी सुबा आट बजे चितरंजन पार्क पर एकट्टा होगे डमरों की गळगळा हाट और शंक द्वनी करते वे व्यपारियों का समुप परंपरागत मार्क सिंग ड्वार डेल सी पुल से साक्षी विनायक होते वे केट नमबर एक डुंडी राज गनीशते विश्विनाद मंदे में जलाब शेक करने पहुचे गर्व ग्रे में बाबा का जलाब शेक के पक्षा व्यपारी अन्पोना दशन करके डुंडी राज से होगे